नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर पर दोस्तों बस्थित हूं दोस्तों आप सभी के लिए कुछ एक महत्तो पूर्ण जानकारियों को ले करके जिहां दोस्तों आज हम सभी बात करेंगे अंकुरित चने को खाने के फायदे लेकिन सबसे पहले ये जानना जरूरी है दोस गोदें उसके बात करना क्या है आपको कि उसे आप सबसे पहले किसी भी सूतिक वस्तर में लपेट करके रख दें उस पर पानी का छिड़काओ कर दें वो आपको अगले 24 आउर्स के अंदर अंकुरित मिलेंगे इनको खाने के फायदों के बारे में आज हम सभी बात करेंगे दोस्तों जो लोग अपनी सेहत से प्यार करते हैं उनकी दिन्चरिया में वियायाम के अलावा सुबह सुबह ली जाने वाली वह अंकुरित अनाज है जिसे अगर नियमित रूप से लिया जाए तो आपको धेरो स सारे फायदे होंगे दोस्तों इन्हीं अंकुरित अनाज में से एक है चना आये इसके लावों के बारे में हम सभी जानते हैं नंबर वन काले चने का प्रियोग किसी भी रूप में किया जा सकता है क्योंकि यह सेहत के लिए बहुत ही फायदे मंद होते हैं यहीं नहीं प्रूप से भींगो कर खाते हैं तो पेट या कब्ज से संबंधित सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं ध्यान रहे इसका प्रियोग छिलकों के साथ ही करें छिलके निकाल कर नहीं करना है इसका प्रियोग आपको नंबर थर्ड यदि आप सुस्त हैं या आपको बहुत ज्या सेवन करते हैं तो यह आपके पूरे दिन को उर्जावान बनाए रखेगा नमबर फोर शहरी भाग दोड़ भरी जिंदगी में आज बलड शुगर या डाइबीटीज आम हो चुकी है इसलिए जो लोग इस समस्या से पीडित हैं उन्हें काले चने खाना चाहिए कारगर उपा करता है यदि आप इसे सुबह सुबह खाली पेट खाते हैं तो यह और भी ज्यादा फायदे मंद हो सकता है नमबर फाइब काले चनी का नियमित सेवन शरीर में आईरन की कमी नहीं होने देती है और इसमें मौजूद फासफोरस और आईरन नई रखत को शिकाओं को बनाने में सहायक होते हैं और हीमोगलोबीन के स्तर को भी बढ़ाते हैं जिससे एनिमिया जैसे बीमारी से बचा जा सकता है यदि आप इसका सिवन गुड के साथ करते हैं तो यह और भी अच्छा है बार बार पेशाब आना या यूरीन संबंधि रोगों के लिए काला चना एक कूरित कर बल की भून कर खाने से भी पेशाब संबंधित समस्याएं दूर होती हैं दोस्तों नमबर सेविन आपने अधिकतर लोगों को रात को चीनी मिट्टिक के बरतन में भींगोए गए चनों को खाते हुए देखा होगा इसके पीछे की वजह शारीरी कमजोरी को दूर करना होता है आप इसका प्रियोग दूद के साथ भी कर सकते हैं इतना ही नहीं यदि भींगे हुए चने के पानी में शहद मिलाकर पिया जाये तो पुरुशत्व में बृद्ध ही होती है दोस्तों नमबर 8 मानसिक तनाव एवं उनमाद से गुजर रहे लोगों के लिए चना बेहद है फायदे मंद है यह रात को चने के डाल को भींगो कर सुबह पीस कर चिनी वपानी मिलाकर पीने से मानसिक तनाव संबंधित समस्याएं दूर होती है दोस्तों नमबर 9 भींगे हुए चने को दूद के साथ पीस कर इसमें शहद और हल्दी मिलाकर यदि आप नियुमित रूप से चेहरे पर लगाते हैं तो चेहरा दिनो दिन और निखरेगा दोस्तों नमबर 10 पीलिया के रोगियों को अंकुरित चने का सेवन करना चाहिए इससे बहुत ही लाप मिलता है दोस्तों नमबर 11 यह हड्डियों को मजबूती प्रधान करता है इसके साथ ही यह कई रोगों को दूर करने में भी सहायक है नमबर 12 अंकुरित अनाज की मदद से पेट में उपस्थित विशाक्त पदार्थों को बाहर निकाल सकते हैं आप निंद खराब करके रात को बार बार उठकर पेशाब करने के लिए जाना एक समस्या है जो कई लोगों के साथ है इसके लिए आप अंकुरित चना खाईए आ शरीर तंदुरूस्त रहता है और बीमारियां नजदीक भी नहीं आपाती हैं दोस्तों नमबर फोर्टिन शरीर में प्रोटिन के मातरा बढ़ाने के लिए अंकुरित चने को साबूत या पीस कर चीनी और पानी के साथ लीजे आपको बहुत ही फायदा मिलेगा साथ ही मांस पेश्यां भी मजबूत होती हैं दोस्तों नमबर फोर्टिन सुबह सुबह अंकुरित चने का सिवन करना बहुत ही फायदेमंद रहता है अधिक तर लोग इसका सिवन सुबह उठने के साथ ही करते हैं इससे ना केवल शरीर को उरजा मिलते है बलकि बीमारियां भी दूर नहीं फट बलकि बीमारियां भी नजदिक न सलाद का सहारा ले रहे हैं भूख लगने पर वह फास्ट फूड या जंक फूड की बजाय इसी तरह के सलादों का सहारा ले रहें यह सलाद नकेवल पोशक ततुवों से भरपूर होते हैं बलकि इनका स्वाद भी आपको इन्हें खाने के लिए ललचाता है अंकूरित चने की सलाद एक रेशीपी भी है जिसे आज का लोग बड़े हैं चाव से खाते हैं इसलिए यदि आप भी अपने सेहत को लेकर गंभीर हैं तो अंकूरित चने की सलाद को अपने डाइट में शामिल करें और स्वस्तर हैं तो ये था आप सभी के लिए आज का हमारा वियो दोस्तों अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महतो पूर्ण जानकारियों को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों